नमस्कार भक्तजनों, आज मैं हमारे पुरातन धर्म और संस्कार के अनुसार या यह कहें कि हमारे हिंदू सनातन धर्म के अनुसार एक स्त्री को कैसा होना चाहिए, Ramayan में सीता जी के माध्यम से जो बातें कही गई हैं, कैसे वनगमन के समय सीता जी ने एक स्त्री के धर्म की चर्चा की और अपने आप को श्री राम के साथ जाने के लिए कहा और उनको मनाया, ये इस कहानी में आपको सुनने को मिलेगा। जब श्री रामचंद्र जी को चौदह वर्ष का vanvas घोषित हुआ तो श्री रामचंद्र जी ने चाहा कि सीता किसी तरह से वन में नहीं जाए ताकि उन जो वन की तकलीफें हैं वे उन्हें नहीं भोगनी पड़े। तो सीता जी ने कैसे उन्हें स्त्री धर्म होने के नाते अपने उनको अपने साथ ले जाने के लिए विवश किया या किस तरह से एक स्त्री धर्म की व्याख्या की है, चलिए इसमें सुनते हैं सीता जी के मुख से ही। आप कापुरुष कब से हो गए? आप अपनी भार्या की रक्षा करने में भी असमर्थ हैं। मेरे पिता मिथिला नरेश विदेहराज जनक ने जमाता को दुर्बल जानकर अपनी कन्या दी थी। जो त्रिभुवन का रक्षक है वह किस बात से भयभीत है? आपको कहते हुए ऐसी बातें शोभा देती है। बन जाना मेरे लिए योग्य नहीं है और आपके लिए है। मैं उच्च कुल में जन्मी, राजसदन में पली हूँ। मैंने मृग, ससक जैसे पशु, पंछी और पुष्प ही देखे हैं। गज, वाराह, व्याघ्र, महासर्प, ऋष और निशाचरों की विहार भूमि है वन। वहाँ पद पद पर मृत्यु मुखफारे मेरे लिए ही छिपी है। वन पर्वतों का हानिकारक जल, वहाँ के करवे कसैले कंदमूल, शयन की उबर खाबर जमीन, वहाँ चलते हुए भयानक आंधी तूफान झंझावत तथा दंश मशकों से उपद्रित वन मेरे लिए ही है। तुम्हारे लिए वन जाना किसी प्रकार योग्य नहीं है। अत्यंत दुख के आवेश में रोषपूर्वक जनक नंदिनी श्री सीता जी कहने लगी, मेरे स्वामी, आप वन में जाएंगे और मैं यहाँ सुख भोगने के लिए रहूंगी। मेरे न माता है, न पिता, न भाई, न सेविका और न दूसरे कोई संबंधी। मैं केवल आपकी और मेरे एकमात्र आप हैं। क्रोधावेश में सीता जी ने अपने स्वामी श्री राम से अपने हृदय के उद्गार प्रकट किए। कुछ क्षण बाद वे शांत हुई और प्रभु के सुनाए उन वचनों का मनन करने लगी।
सत्य प्रतिज्ञ पिता ने छोटी माता कैकेयी को जो दो वरदान दिए हैं, भरत अयोध्या के राजा होंगे और मुझे चौदह वर्ष वन में रहना है। मेरे पीछे तुम्हें माता पिता की सेवा करनी है और माता कैकेयी का सम्मान करना है। भरत शत्रुघ्न को अपना पुत्र समझकर उनसे स्नेह करना। तुम भरत से कुछ न कहना मत। भरत के सम्मुख कभी मेरी चर्चा मत करना। उन पर अपनी किसी आवश्यकता का भार मत डालना, उनके अनुकूल रहना। यद्यपि भरत धर्मज्ञ, उदार तथा सद्गुणैक धाम है, किंतु राजा कभी अकारण प्रसन्न और कभी अकारण अप्रसन्न होते ही हैं। अतः भरत का ध्यान रखना। मुझे प्रसन्न मन से विदा करो। मात्र चौदह वर्ष की अवधि पूर्ण करके शीघ्र तुम्हारे पास लौट आऊंगा। सीता जी अपने को संभाल कर बोली, मेरे स्वामी, बचपन में मुझे देखकर एक ज्योतिषी ने और एक तपस्विनी भिक्षुणी ने भी मेरे माता पिता से कहा था, इस कन्या को वन में जाना पड़ेगा। मेरे आराध्य ही वन जा रहे हैं तो मुझे वन जाने में क्या कठिनाई है। मैं आपके साथ भयंकरतम वन में चलने को उद्यत हूँ। मेरा प्रतिवाद मत कीजिए। वन में आपके आगे आगे अपने पैरों से कुश कंडक रौंदती चलूंगी। मैं ब्रह्मचर्य पूर्वक रहूंगी और आपके किसी कष्ट, किसी असुविधा का कारण नहीं बनूंगी। आपके साथ मैं सहस्त्र वर्ष भी वन में रह सकती हूँ। मुझे केवल आपकी चरण छाया चाहिए। प्रियतम, आपका स्नेह पाकर वन के सभी दोष मेरे लिए गुण रूप हो जाएंगे। सीता जी कहने लगी, आर्यपुत्र, पिता, माता, भाई, पुत्र और पुत्रवधू, ये सब पुण्य आदि कर्मों का फल भोगते हुए अपने अपने भाग्य के अनुसार जीवन निर्वाह करते हैं। पुरुष प्रवर, केवल पत्नी ही अपने पति के भाग्य का अनुसरण करती है। आपके साथ ही मुझे भी वन में रहने की आज्ञा मिल गई है। वन के कष्टों का वर्णन करते हुए श्री प्रभु राम ने सुरक्षा एवं सुविधा की दृष्टि से सीता जी को वहां चलने से मना किया था। हे हंसगमनी, तुम वन के दुखों को कैसे सहोगी? देवी, दुराग्रह मत करो। तुम्हारा सुकुमार श्री अंग वन के कष्टों को सहने योग्य नहीं है। तुम अयोध्या में अथवा पितृगृह जहाँ जब मन लगे रहना। किसी प्रकार विपत्ति के ये दिन व्यतीत कर लेने दो। श्री सीता जी कहने लगी, हे प्रभु, आपके अनुगमन से परलोक में भी मेरा कल्याण होगा। आपके साथ सदैव मेरा संयोग बना रहेगा। यशस्वी ब्राह्मणों के मुख से यह पवित्र श्रुति सुनी है कि इस लोक में पिता आदि के द्वारा जो कन्या जिस पुरुष को अपने धर्म के अनुसार जल से संकल्प करके दे दी जाती है, वह मरने के बाद परलोक में भी उसी की पत्नी होती है। मैं आपकी धर्म पत्नी हूँ, उत्तम व्रत का पालन करने वाली और पतिव्रता हूँ। फिर क्या कारण है कि आप मुझे अपने साथ ले चलना नहीं चाहते हैं? श्री सीता जी ने हिचकियां लेते हुए किसी प्रकार कहा, आप किस बात से भयभीत हैं? क्या आपकी इसमें तेजस्विता है कि मुझ असहाया एकाकिनी को इस प्रकार आतंकित करके छोड़ जाएं? हे प्राणनाथ, आपके बिना जगत में मुझे कुछ भी सुखदाई नहीं है। हे नाथ, जैसे बिना जीवन के देह और बिना जल के नदी, वैसे ही बिना पुरुष की स्त्री है। प्राणनाथ तुम बिनु जग माही, मुँह कहूँ सुखद कतहु कुछ नाही। जिय बिनु देह नदी बिनु बारी, तैसिए नाथ पुरुष बिनु नारी। सावित्री अपने मृत पति सत्यवान के जीवन के पीछे लोक भयंकर यमराज का पीछा करती यमलोक के द्वार तक चली गई थी। क्या मैं अपने सर्वसमर्थ स्वामी के साथ वन में जाने योग्य नहीं हूँ? तब आप आज वन किसी प्रकार नहीं जा सकते। आपको आज मेरी अंत्येष्टि करके ही वन जाना है। आप मुझे त्याग रहे हैं तो वैदेही भी इस अपेक्षित शरीर को एक पल भी धारण नहीं करेगी। आपके श्री चरणों में देह त्याग करती हूँ। ऐसा कहकर कटे वृक्ष के समान श्री वैदेही मूर्छित होकर गिर पड़ी। प्रभु ने अत्यंत आतुरता पूर्वक उन्हें भुजाओं में उठा लिया और कर्ण के समीप मुख ले जाकर उच्च स्वर में बोले, देवी साथ चलो। श्री सीता जी ने नेत्र खोला और उन्हें प्रभु मंद मंद स्वर में सुनाई दिए, तुम तो मेरे साथ वन जाने को ही बनी हो, मैं तुम्हें छोड़ नहीं सकता। वन में तुम्हारी रक्षा करने के लिए मैं सर्वथा समर्थ हूँ। तुम्हारे हार्दिक अभिप्राय को पूर्ण रूप से जाने बिना तुमको वनवासिनी बनाना उचित नहीं समझता था। सीते, इस समय तुम्हारे इस प्रकार दृढ़ निश्चय कर लेने पर तुम्हारे बिना स्वर्ग भी मुझे अच्छा नहीं लगता है। श्री सीता जी हर्षित होकर खड़ी हो गई। सास कौशल्या जी के श्री चरणों में वंदन करती हुई कहने लगी, हे माता, मुझ अभाग्नि को आपकी सेवा के समय दैव ने वनवास दे दिया।
तब जानकी सासु पग लागी, सुनिए माए मैं परम अभागी। सेवा समय दयऊँ बनु दिनह, मोर मनोरथु सफल न किन्ह। उक्त प्रसंग से जगत जननी जानकी जी यह शिक्षा दे रही हैं कि केवल सुख में ही नहीं अपितु दुख और विपत्ति में भी पत्नी को पति का साथ देना चाहिए। अर्धांगिनी होने के कारण श्री सीता जी ने राम को मिली vanvas की आज्ञा को अपने लिए बिना कहे ही स्वीकार कर लिया। यही भारतीय नारी का आदर्श है और भगवती सीता इनका प्रतिमान है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। ये माता सीता के उद्गार है और हमारे।